नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ आप लोगों ने liz truss का नाम तो सुना होगा, जो 40 दिन के लिए प्राइम मिनिस्टर भी बनी थी, यूके की कंजर्वेटिव पार्टी से नेता हैं। प्रेजेंट टाइम में भी वो कंजर्वेटिव पार्टी में ही है, लेकिन उस पार्टी से अब प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनाक हैं यूके के। लेकिन हाल ही में liz truss फिर से न्यूज में आ गई हैं क्योंकि वो विजिट करना चाहती हैं ताइवान। ताइवान कोई भी अगर फॉरेन कंट्री का लीडर विजिट करता है तो चाइना इसको अपोज करता है। चाइना क्या करता है, उसके बाद में बहुत सारी मिसाइलें आसपास में ताइवान के दागता है और प्रॉपरली मिलिट्री ड्रिल करता है और धमकी देता है ताइवान को कि किसी के साथ में आप ऑफिशियल रिलेशन नहीं रख सकते हो। और वो सेल्फ रूल्ड आइलैंड को क्लेम करता है कि वो सेल्फ रूल्ड डेमोक्रेसी नहीं है, बल्कि वो एक चाइना का हिस्सा है और आज नहीं तो कल हम उसको एलिमिनेट कर लेंगे चाइना के अंदर, ये शी जिनपिंग खुद कह चुके हैं। लेकिन जब जब कभी कोई वेस्टर्न कंट्री का लीडर आया है ताइवान तो चाइना ने इस पर रिएक्शन दिया है। यही हो रहा है जब liz truss visit करना चाहती है 17 मई को वो जाएंगी ताइवान और वहाँ पे एक स्पीच भी देंगी। लेकिन है क्या कि बहुत बार आरोप लगता है जैसे यूक्रेन में वेस्टर्न कंट्रीज ने प्रॉब्लम एस्केलेट कर दिया, उसी तरह से ताइवान के मैटर में भी जब कोई मामला शांत होता है तो उसी टाइम कोई यूएस का या यूके का प्रतिनिधि मंडल आके और विजिट करके जाता है ताइवान को, उसके बाद में चाइना aggression दिखाता है टुवर्ड्स ताइवान। देखो इन द फ्यूचर अगर वॉर होती है तो उसमें बेनिफिट होगा वेस्टर्न कंट्रीज़ को, सिंपली चाइना की इकोनॉमी स्लो हो जाएगी, फिर यूएसए एक नंबर पे आ जाएगा जो कि उसको अभी फ़िलहाल के लिए अपनी पोजीशन खोने का डर है। इसके अलावा और अन्य कंट्रीज़ को भी इसका फ़ायदा होने ही वाला है। हालांकि वर्ल्ड इकोनॉमी बुरी तरह प्रभावित होगी और जो कम इनकम वाले देश हैं वो बहुत ज़्यादा पीछे चले जाएंगे। जिस तरह से रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए गए हैं, अगर इन द फ्यूचर china के ऊपर लगाए जाएंगे तो प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हो जाएगी। जो लो इनकम की कंट्रीज़ हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं इंक्लूडिंग इंडिया, इंडिया के लिए भी प्रॉब्लम हो जाएगा और बहुत ज़्यादा। लेकिन बार बार कोई ना कोई वेस्टर्न लॉ मेकर्स विजिट करना चाहता है ताइवान को। इस बार liz truss आ रही हैं और चाइना ने वार्निंग दी है कि अगर आप विजिट करोगे तो ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं होगा। रिटर्न में ब्रिटेन ने भी ये वार्निंग दी है चाइना को कि आप किसी भी प्रकार का मिलिट्री ड्रिल नहीं करोगे, हम बिल्कुल भी ऑफिशियल रिलेशन नहीं रखते हैं ताइवान के साथ में, लेकिन अनऑफिशियल हमारे स्ट्रॉन्ग रिलेशन है ताइवान के साथ में। और ये पर्सनल चॉइस है दो लॉ मेकर की आपस में कि वो उनको बुला रहे हैं और वो वहाँ जा रही हैं, इसलिए आप इस बात को लेकर किसी भी प्रकार की military drill in the future ना करना। लेकिन इसको लेकर पॉलिटिक्स होती है ताइवान के अंदर। ताइवान में लेफ्ट विंग और राइट विंग जैसा करके दो पार्टी है। देखो एक KMT है, KMT जिसको बोलते हैं, और एक है डीपीपी यानी डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी। तो उसकी नेता प्रेजेंट टाइम में प्रेसिडेंट हैं तसाई जो हैं वो उसी पार्टी से प्रेसिडेंट हैं इस वक्त ताइवान की। तो जो कोमेंटोंग के लीडर हैं, जो मुख्य लीडर हैं, वो इस विजिट का फ़ायदा उठा लेते हैं। अगर कोई वेस्टर्न लॉ मेकर विजिट करता है ताइवान को, उसके बाद में चाइना अगर मिलिट्री डील कर देता है तो वो पब्लिक में कहते हैं देखो वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ में इतना रिलेशन ये बढ़ा रहे हैं कि कल को हमारा पूरा आइलैंड कब्जा कर सकता है चाइना, क्योंकि उसको ये ऐसा कुछ करके गुस्सा दिलाते हैं और उसके बाद में वो मिलिट्री डील करता है। यानी वेस्टर्न कंट्रीज से जब वो एंगेजमेंट नहीं बढ़ाना चाहता चाइना, या वो नहीं चाहता है कि वो विजिट करें ताइवान को, तो फिर अवॉइड करना चाहिए हमें, क्योंकि हमें एस्केलेशन बढ़ाने की क्या ज़रूरत है। इन द फ्यूचर जब हम स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे तो हम कुछ ऐसा करेंगे। लेकिन जो तसाई हैं वो बार बार किसी न किसी लॉ मेकर को, चाहे अमेरिका चाहे ब्रिटेन के, बुला लेती हैं और उसके बाद में चाइना को मौका मिल जाता है। इसी के रिटेलेशन में वो बहुत हैवी मिलिट्री डील करता है और हमारे ऊपर से मिसाइलें मारता है और प्रॉपरली ऐसा करता भी है चाइना। तो इस वजह से 2024 में होने वाला है इलेक्शन। अब क्या है, KMT इन सब विजिट का फ़ायदा उठा लेती है और KMT के जो लीडर्स हैं वो कहते हैं वोट हमें दो, हमें प्रेसिडेंट बनाओ और हम इन द फ्यूचर किसी यूएसए और ब्रिटेन के अधिकारी को या लीडर को यहाँ नहीं बुलाएंगे, क्योंकि इससे चाइना को गुस्सा आता है और वो मिलिट्री ड्रिल्स करता है आसपास में ताइवान के। तो हम नहीं चाहते कि चाइना से डायरेक्टली हम फाइट में आ जाएँ, इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है कि हम चाइना को टक्कर दें। और इन द फ्यूचर हम इसको बातचीत के जरिए भी रिजॉल्व कर सकते हैं जो हमारा इशू है ताइवान और चाइना का, क्योंकि ये एक आइडियोलॉजिकल डिफरेंट है, ना कि कोई जियोलॉजिकल और भूगोल का प्रॉब्लम है। ये कहते हैं KMT के नेता, जो KMT पार्टी है उसके नेता कहते हैं पब्लिक से। इससे क्या होता है, पब्लिक का मूवमेंट शिफ्ट होने लगता है और तसाई के इलेक्शन पे प्रभाव पड़ सकता है। इसी वजह से जब मैकर्थी आने वाले थे, जो अमेरिकन पार्लियामेंट के स्पोक पर्सन है, तो खुद ताइवान ने ही मना कर दिया था कि प्रेजेंट टाइम में आप विजिट मत करो, क्योंकि इसके बाद में चाइना बहुत ज़्यादा रिएक्शन करेगा और ये हमारे इलेक्शन के कैंपेन पे प्रभाव डालेगा, जो बैड प्रभाव होगा। और ये बात सही भी है, एक बार अगर तसाई वहाँ की प्रेसिडेंट नहीं रही और KMT पार्टी का कोई लीडर बना तो यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज से रिलेशन तोड़ लेगा और चाइना से ज़्यादा क्लोज हो जाएगा, क्योंकि वो पार्टी प्रो चाइनीज है। तो इस वजह से तसाई नहीं चाहती है कि ऐसा कुछ हो और इसी वजह से यूएस के जो स्पोक पर्सन थे उन्होंने भी अपनी विजिट कैंसिल कर दी थी। और बाद में तसाई ने खुद विजिट किया यूएसए को और वहाँ जाकर उन्होंने बातचीत की लॉ मेकर्स वगैरह से, जिन लोगों से भी मिलना था, लेकिन उनको बुलाया नहीं ताइवान में, क्योंकि चाइना का डर था। चाइना की अल्टीमेटली इसमें जीत मानी गई थी, क्योंकि चाइना ने जिस काम के लिए ये धमकियाँ दी थी वो काम आ गई और मैकर्थी की विजिट ताइवान को नहीं हो पाई। लेकिन अब liz truss आ रही हैं। liz truss के मामले पे जो ऋषि सुनक के स्पोक पर्सन है उन्होंने क्लियर बोल दिया है कि ये पर्सनल लॉ मेकर्स का विजिट है, इसमें कोई गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं है और हमारे अनऑफिशियल रिलेशन है ताइवान के साथ, ऑफिशियल रिलेशन नहीं है। दुनिया भर में लगभग में 200 कंट्रीज हैं, जिसमें से सिर्फ 13 कंट्रीज ऐसी हैं जो ऑफिशियल रिलेशन रखती हैं ताइवान के साथ में। होंडुरस उसमें से एक था जो उसने पिछले महीने सारा रिलेशन तोड़ दिया ताइवान के साथ में और चाइना से पैचअप कर लिया। तो इस वजह से चाइना अपनी डिप्लोमेसी के जरिए बहुत ही ज़्यादा आइसोलेट करके रखना चाहता है ताइवान को, इवन दो कि इंडिया भी ऑफिशियल रिलेशन नहीं रखता है ताइवान के साथ में। देखो, इस विजिट से दो तीन चीज़ें तो होनी ही होनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, चाइना अगर रिएक्ट करता है तो जो KMT पार्टी है उसको बेनिफिट हो जाएगा इलेक्शन में और इन द फ्यूचर उस पार्टी के नेता लीडर भी बन सकते हैं, यानी लीडिंग पार्टी बन सकती है ताइवान की, जो ज़्यादा क्लोज रहेगी चाइना के, ना कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज़ के। सेकेंड थिंग ये है कि चाइना को इस तरह के ड्रिल करने का मौका मिल जाएगा ये बोलकर कि आप किसी अदर कंट्रीज से ऑफिशियल रिलेशन क्यों बनाने की कोशिश कर रहे हो। और थर्ड बात यह है कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज अगर वॉर में ले जाएंगे ताइवान को तो इन द फ्यूचर यूएसए की इकोनॉमी को बेनिफिट होगा और पूरी दुनिया की इकोनॉमी रुक सकती है और बहुत गहरा प्रभाव पड़ेगा इंडियन इकोनॉमी पे, क्योंकि इंडिया की इकोनॉमी इस टाइम पे इस रीजन में काफ़ी अच्छा ग्रोथ कर रही है, लेकिन अगर इन द फ्यूचर ताइवान और चाइना का वॉर होता है तो इंडियन इकोनॉमी बुरी तरह इम्पेक्ट होगी।